अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome back again. मैं मोहम्मद वकास हूँ, आपका केमिस्ट्री टीचर, और ये है आपका channel MWS Chemistry. Students, chemistry 1st year chapter number 1 basic concept, और उसमें आज हमारा एक important long question, important article है कंबसन एनालिसिस। लेक्चर के पहले हिस्से में हम इसको देखेंगे, फिर हम सेकंड पार्ट में molecular formula देखेंगे कि वो क्या होता है। ठीक है जी, तो कंबसन एनालिसिस क्या है, हम क्यों करते हैं और इसके हमें मतलब क्या रिजल्ट्स मिलते हैं, तो इससे, अ, लेक्चर में हम सीखेंगे और इसको मतलब कैसे यूटिलाइज करते हैं हम लोग। तो एक बात मैं आपको बता दूं, कंबसन एनालिसिस हम बेसिकली किसी भी कंपाउंड के अंदर उसके एलिमेंट्स जो हैं उनकी परसेंटेज निकालने के लिए फाइंड, अ, इसको यूज़ करते हैं। मतलब कोई कंपाउंड है ऑर्गेनिक, उसके अंदर जो हमारे पास एलिमेंट्स हैं उनकी परसेंटेज हमने निकालनी है कि वो कितने कितने परसेंट है, इसके लिए हम यूज़ करेंगे। फिर उस परसेंटेज को हम इस्तेमाल करते हैं Empirical Formula डिटरमिन करने के लिए, देन molecular formula डिटर्मिनेशन के लिए। Clear? And this technique is probably and most probably used, हाँ, for those compounds containing carbon, hydrogen and oxygen. But इसको आगे जो मॉडर्न हमारे पास कंबसन एनालिसिस है, इसको इन एलिमेंट्स के अलावा भी यूज़ किया जा सकता है। यानी, अ, अगर कंपाउंड के अंदर इन तीन एलिमेंट्स के अलावा भी कोई एलिमेंट होगा तो मॉडर्न, अ, जो इसमें मॉडिफिकेशन है उसमें हम इसको इसके अलावा भी यूज़ कर सकते हैं। बहरहाल आपने अपने सिलेबस की हद तक याद रखना है कि this technique is valid when the compound containing carbon, hydrogen and oxygen elements. So let's start with this combustion analysis. पहले देखते हैं ये क्या होता है। कंबसन एनालिसिस एक प्रोसेस है, the process in which, in which percentage, percentage of elements, of elements in a compound, किसी कंपाउंड के अंदर can be, can be determined through combustion, combustion करके in excess supply of oxygen। क्योंकि कंबसन करनी है तो यहां कंप्लीट कंबसन के लिए हमें एक्सेस सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन चाहिए होगी। यानी ये एक प्रोसेस है जिसमें हम एलिमेंट्स की क्या निकालते हैं, यस, परसेंटेज जो किसी कंपाउंड के अंदर होते हैं, और ये हम एक्सेस सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन में, आ, जो है वो कंबसन करके फाइंड करते हैं। ठीक है, अब बेसिकली होता क्या है, जो हमारे पास, मतलब हमारे पास कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ऑर्गेनिक कंपाउंड, जब हम उसकी कंबसन करते हैं in the excess amount of oxygen, ठीक है, हमने उसकी कंबसन की, तो इसके नतीजे में हमें मिलती है कार्बन डाइऑक्साइड, प्लस वाटर, और साथ में हीट तो होगी क्योंकि कंबसन में हीट प्रोड्यूस होती है, ठीक है जी। अब देखें, आ, ये हमारे पास जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना और वाटर है, ये हमारे पास कहलाती हैं सोल प्रोडक्ट्स। तो याद रखिएगा स्टूडेंट्स, हमारे पास यहाँ पे जो सॉल प्रोडक्ट्स हैं, सोल प्रोडक्ट्स का मतलब यहाँ पे मेन प्रोडक्ट्स हैं, मेजर प्रोडक्ट्स जो हैं, तो वो हमारे पास क्या मिलेंगी हमें, yes, CO2 and water. Clear, carbon dioxide और वाटर होंगे। बेसिकली होता क्या है, जो हमारा ऑर्गेनिक, मैंने अभी आपको बोला this technique is valid when the compound containing, कि हमारे पास जो कंपाउंड होगा, कंपाउंड होगा, कंपाउंड कंटेनिंग, यस, उसमें क्या क्या होना चाहिए, उसमें कार्बन हो, उसमें हाइड्रोजन हो और उसमें क्या हो, ऑक्सीजन हो। तो फिर ये बेस्ट हम यूज़ करते हैं। इसमें बेसिकली हम करते क्या हैं, जो कार्बन होती है उसको चेंज करवा लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड में, एंड जो हाइड्रोजन होती है उसको हम कन्वर्ट करवा लेते हैं वाटर के अंदर। यानी यही हमने सोल प्रोडक्ट्स बनानी है। देखो जो कार्बन होगी आपके कंपाउंड के अंदर वो कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगी आफ्टर कंबसन ये, और जो हाइड्रोजन होगी वो वाटर बन जाएगी, और ऑक्सीजन दोनों में आ रही है। तो यूं हम जो कार्बन की परसेंटेज है वो कार्बन डाइऑक्साइड में से निकालेंगे, हाइड्रोजन की परसेंटेज वाटर में से निकालेंगे, और ऑक्सीजन की परसेंटेज बाय डिफरेंस मेथड से निकालेंगे। वो मैं आपको सारा बताता हूँ, ठीक है। I really hope कि ये बातें आपको क्लियर होंगी। अब, अब होगा क्या, अब जो हमारे पास ये बनेगी ना कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, इसको हमने कलेक्ट भी तो करना है। अब ये तो नहीं है कि ये बन गई तो हमने इनको डायरेक्टली मेजर कर लिया, नहीं, उसके लिए पूरा प्रोसीजर है, पूरा तरीका है। तो उसमें देखते हैं सबसे पहले हम डायग्रामेटिकली इसको। तो बच्चों हमारे पास ना, हमने इस टेक्निक को यूज़ कैसे करना है, तो हमारे पास सबसे पहले तो फर्नेस होगी। फर्नेस मीन किल्न, भट्टी, ठीक है जी। आ, किल्न आपने ले लेनी है यहाँ पे, तो this one is a kiln, ऐसे बना लें आप सादा सी। और इसमें अपना ना आपने वेड सैंपल लेना है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैंने की है। सैंपल आपका वजन करके आपने यहाँ पे लेना है। नॉर्मली वन ग्राम लिया जाता है या पॉइंट वन ग्राम, इस तरह थोड़ा सा सैंपल आपने लेना होता है, जिसमें आपने एलिमेंट्स जो हैं उनकी परसेंटेज फाइंड करनी है। तो यहाँ आप, ये होगी हमारी फर्नेस, यहाँ इसकी ओपनिंग रख लें। ये ओपनिंग हमने एयर के लिए रखी है, यानी यहाँ से बेसिकली ऑक्सीजन एंटर करवाएंगे हम, ठीक है, उसके लिए इनलेट छोड़ा। अब यहाँ आपने अपने सैंपल को कर देना है place. Here you will place your sample. So ये मैं सैंपल के लिए बना रहा हूँ, यहाँ आपने अपना सैंपल रख दिया, ऑलराइट। और ये आपका सैंपल वेड होना चाहिए। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, this sample must be weighed, यानी इसका वजन हमें पता हो, वेड सैंपल हो।
ठीक है, क्योंकि वजन पता होगा सैंपल का तो फिर ही हम परसेंटेज जो है वो डिफरेंट एलिमेंट्स की फाइंड आउट कर सकेंगे। अब इससे क्या होगा, मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि हमारे पास दो सॉल्ट प्रोडक्ट्स होंगी, एक हमारे पास वाटर होगा और दूसरी हमारे पास जो प्रोडक्ट होगी वो कार्बन डाइऑक्साइड होगी। तो हम यहाँ पे दो चेम्बर्स बना लेते हैं, एक में हम वाटर कलेक्ट, अ, कलेक्ट कर लेंगे और एक में हम कार्बन डाइऑक्साइड कलेक्ट कर लेंगे, और जो अदर गैसेस वगैरह होंगी या जो चीज़ें एब्जॉर्ब नहीं होंगी वो एंड पे यहाँ चली जाएंगी। So this one is H two O absorber, क्योंकि जो पानी बनेगा वाटर यहाँ पे प्रोड्यूस होगा, है ना, जो वाटर यहाँ पे बनेगा उसको एब्जॉर्ब करना है, किसमें करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपने लेना है M G C L O four, ये सॉल्ट होता है M G C L O four twice, magnesium perchlorate, this one M G C L O four twice, clear. तो अब ये आपने मैग्नीशियम परक्लोरेट ले लिया, ठीक है। अब ये क्या करेगा, ये वाटर को अपने अंदर एब्जॉर्ब करेगा। लाइक मैं आपको थोड़ा सा क्लियर करता हूं, आपने ये लिया दस ग्राम M G C L O four twice. अब जब इसमें से आपने सैंपल को जलाया, उसमें से वाटर प्रोड्यूस हुआ यानी स्टीम की फॉर्म में, तो इसने उसको अपने अंदर क्या किया, एब्जॉर्ब। अब जब इसने एब्जॉर्ब किया उसको अपने अंदर, तो फिर क्या होगा, इसका वजन बढ़ जाएगा। पानी को अपने अंदर एब्जॉर्ब करेगा तो फिर इसका वजन बढ़ जाएगा। अब वजन में जो डिफरेंस आएगा वो हमें बताएगा कि वाटर कितना प्रोड्यूस हुआ। Let's suppose आपने ये दस ग्राम लिया ना, तो दस ग्राम के, अ, मतलब Combustion Analysis करने के बाद इसका दस ग्राम से बढ़ के वजन जो हो जाता है वो हो जाता है let's suppose, अ, दस इशारिया पाँच ग्राम, तो इशारिया पाँच ग्राम यहाँ पे वाटर प्रोड्यूस हुआ है। Is that clear? बहुत सिंपल है। अब आगे बढ़ते हैं। दूसरा नेक्स्ट जो हमारे पास एब्जॉर्बर है, this is called C O two absorber, C O two absorber. अब ये जो सी ओ टू एब्जॉर्बर है इसमें बेसिकली हम फिफ्टी परसेंट के ओ एच यूज करते हैं। के ओ एच सॉलिड होता है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, और ये हम फिफ्टी परसेंट यूज करेंगे। फिफ्टी परसेंट का मतलब इसमें पचास परसेंट पानी होगा और पचास परसेंट में के ओ एच होगा। ये वाटर हम इसमें क्यों यूज करते हैं, ताकि ये वाला जो वाटर है ये यहाँ एब्जॉर्ब ना हो, ठीक है। इस चीज से बचाने के लिए हम इसको फिफ्टी परसेंट, अ, जो है वो के ओ एच यूज करेंगे। फिर ये सिर्फ किसको एब्जॉर्ब करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड को, और अदर गैसेस जो होंगी वो यहां से एस्केप करेंगी। ठीक हो गया, तो ये जो एब्जॉर्ब नहीं हुए, तो इसका फंडा क्या है, इसको छोड़ दें, this is not your concern. बहरहाल अब आप M G C L O four twice water absorb किया, फिफ्टी परसेंट के ओ एच में हमने कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब किया। I hope you understand. अब, अ, इसका भी वही होगा फॉर्मूला, मतलब आपने शुरू में fif-, अ, फिफ्टी परसेंट के ओ एच अगर पाँच ग्राम लिया है, बाद में इसका वजन जो बढ़ के वो छह ग्राम हो जाता है। It clearly means के कार्बन डाइऑक्साइड वन ग्राम बनी है, सही है। अब यहां पे एक चीज और मैं आपको बताता चलूं, एक्स्ट्रा है, ये जो फिनोमिना होगा ना यहां पे ये फिजिकली होगा, ये फिजिकल फिनोमिना है, यानी ये एब्जॉर्प्शन होगी और ये एब्जॉर्प्शन होगी और ये केमिकल फिनोमिना है।
केमिकली, ठीक है, ये फिजिकली होगी, आप इसको ऐसे समझ लें। बेसिकली जो हमारे पास के ओ एच है ना, ये, अ, बेस होती है और कार्बन डाइऑक्साइड का नेचर एसिडिक होता है, तो एसिड और बेस जब मिलेंगी, ये मैं आपको एक्स्ट्रा बता भी देता हूँ, अ, कि हमारे पास के ओ एच है प्लस में सी ओ टू है, जब ये दोनों मिलेंगे तो इससे बनेगा के टू सी ओ थ्री, ये सॉल्ट होता है पोटेशियम कार्बोनेट, और प्लस में वाटर प्रोड्यूस होगा। बाकी इसकी बैलेंसिंग है, I think इससे ये बैलेंस हो जाएगा। सो ये हमारे पास है, अ, अ, Combustion Analysis का पूरा प्रोसेस। आपने वेड सैंपल लेना है, ऑक्सीजन की एक्सेस सप्लाई में उसको आपने जलाना है, कंबसन करनी उसकी, उससे आपको मेजर दो जो हैं वो, अ, प्रोडक्ट्स हासिल होंगी, एक वाटर और एक कार्बन डाइऑक्साइड। वाटर को आपने एब्जॉर्ब करना है मैग्नीशियम परक्लोरेट M G C L O four twice की प्रेजेंस में, और के ओ एच को आपने एब्जॉर्ब करना है फिफ्टी परसेंट, आ, सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करना है आपने फिफ्टी परसेंट के ओ एच में, और बाकी अदर गैसेस यहाँ से। अब आपने बेसिकली ये काम तो किया था परसेंटेज ऑफ एलिमेंट्स फाइंड करने के लिए, क्या मालूम करने के लिए? यस, हमने इसमें क्या फाइंड करनी है बेसिकली, परसेंटेज, परसेंटेज ऑफ किसकी? यस, कार्बन की, हाइड्रोजन की और ऑक्सीजन की, इनकी परसेंटेजेस फाइंड करनी है। तो हम क्या यहां पे लिखते हैं, परसेंटेज ऑफ कार्बन। अब कार्बन किसमें है? यहां हमने शुरू में बताया कि कार्बन कन्वर्ट हुई थी कार्बन डाइऑक्साइड में, तो फिर हम कार्बन डाइऑक्साइड में से निकालेंगे। तो हम यहां पे लिखेंगे mass of CO two divided by mass of compound. मैं ओसी लिख देता हूं, OC stands for organic compound, यानी आपने ऊपर मैस ऑफ किसका ले लेना है, CO2 जो यहां पे बनी है, और नीचे टोटल ऑर्गेनिक कंपाउंड का मैस ले लेना है, और इसको ना मल्टीप्लाई करना है। अब हाँ, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। देखो, अगर आपको मैं सिंपल कहूं कि कार्बन डाइऑक्साइड में से, ये पहले मेरी बात को समझिएगा कि कार्बन डाइऑक्साइड में से आप परसेंटेज ऑफ कार्बन निकालो, परसेंटेज ऑफ कार्बन, ये मैसेज वैसेज आपको ना गिवन होते तो सिंपली आप क्या करते, आप यहां कार्बन एक है, इसका मैस लिखते बारह, ये मैं आपको प्रीवियस लेक्चर में बता चुका हूं। टोटल कंपाउंड का मैस होता है फोर्टी फोर और मल्टीप्लाई कैसे कर देते हंड्रेड से, तो ये सिंपल परसेंटेज निकालने का हमारे पास फॉर्मूला है। तो ये तो हमने शुरू में जो लिखा है ये इसलिए लिखा है because we have amounts of different, uh, जो सब्सटेंसेस हैं, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड और ऑर्गेनिक कंपाउंड, इसमें से हम परसेंटेज निकालेंगे किसकी, कार्बन की। तो अगेन आगे वही फॉर्मूला रहेगा, ट्वेल्व ओवर फोर्टी फोर मल्टीप्लाइज बाय हंड्रेड। अब आप पूछोगे सर ये ट्वेल्व कहां से आया, तो बच्चों ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसमें कार्बन का एटॉमिक मास बारह होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का होल जो मोलर मास है, यानी ये पूरा एक आपके पास कंपाउंड या मॉलिक्यूल है, इसका मोलर वेट होता है फोर्टी फोर, उसे डिवाइड कर दिया और मल्टीप्लाइज बाय हंड्रेड। ये परसेंटेज कैसे निकालते हैं, बहुत सिंपल है कि आपके पास जो एलिमेंट का मास है उसको ऊपर लिख दें जिस एलिमेंट की आपने परसेंटेज फाइंड करनी है, और नीचे टोटल कंपाउंड का मास लिखें और उसको मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दें। और ये मैंने इसलिए लिखा क्योंकि हम इस डाटा में से वो कैलकुलेशन कर रहे हैं। क्लियर? अब उम्मीद है कि बात आपको समझ आई होगी। अब आपने परसेंटेज ऑफ क्या निकालनी है? यस, परसेंटेज ऑफ, हाँ किसकी निकालनी है? ऑफ कोर्स हाइड्रोजन की। तो मैंने बताया था ये वाटर में से आएगी, तो यहां हम लेंगे मैस ऑफ एच टू ओ और नीचे क्या आ जाएगा? Yes, mass of again organic compound multiplies by, अच्छा अब यहां पे आप चेक करो, वाटर के अंदर दो हाइड्रोजन एटम है, एक हाइड्रोजन का एटॉमिक वेट एक होता है, दो का दो हो जाएगा तो 1.008 होता है, तो उसको दो से मल्टीप्लाई करोगे तो वो 2.016 बनेगा, डिवाइडेड बाय वो जो, अ, आपके पास पूरे ऑर्गेनिक, अ, सॉरी वाटर का जो मोलर मैस है या मॉलिक्यूलर मैस, ये 18 होता है, and multiplies by 100। So this formula will be use for the calculation of percentage of hydrogen. तो ये इस तरह से हम, अब आपके पास बच गई परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन। अब परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन जो है ना वो हम डायरेक्टली फॉर्मूले से कैलकुलेट नहीं करेंगे, उसकी वजह है कि आपके पास जो ऑक्सीजन है वो कार्बन डाइऑक्साइड में भी मौजूद है और वाटर में भी मौजूद है। तो फिर हम क्या करेंगे, फिर हम डिफरेंस मेथड का इस्तेमाल करेंगे। कैसे? मेरे पास ना, मेरे पास 100 रुपये हैं, अगेन प्रीवियस मैंने लेक्चर में भी 100 रुपीज़ ही कंसिडर किए थे, उसकी वजह कि ये सिंपल हो जाएगा। तो मैंने ना 100 रुपयों में से 40 रुपये एक स्टूडेंट को दिए हैं, 30 रुपये मैंने एक स्टूडेंट्स को दिए या दूसरे स्टूडेंट को दिए, तो टोटल मैंने 70 रुपये दे दिए। तो बाकी मेरे पास कितने बचे? यस 30, वो तीसरे के होंगे क्योंकि मैंने 3 में डिवाइड करने थे। ओके यस, तो इसका मतलब अगर मैं ये करूं कि हम, हमारे पास 2 की परसेंटेज आ गई है, कार्बन की भी और हाइड्रोजन की भी, टोटल हमारे पास 100 है, परसेंट का मतलब 100 होता है, तो 100 में से अगर मैं ये माइनस कर दूं, यानी परसेंटेज ऑफ कार्बन भी प्लस करके परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन, अब ये दोनों में माइनस अगर कर दूंगा 100 में से, तो जो बाकी मेरे पास परसेंटेज बचेगी वो किसकी होगी? यस, वो होगी ऑक्सीजन की। So that's it about combustion analysis. मैंने शॉर्ट वीडियो में, शॉर्ट वीडियो में आपको ज़्यादा बताने की कोशिश की है अपनी तरफ से, बाकी आप जो है कितना इसको पिक कर पाए हो, it's up to you. So student, next जो हमारा लेक्चर का पार्ट है that is about molecular formula. तो आइए हम molecular formula को सीखते हैं। जी स्टूडेंट्स, molecular formula इस लेक्चर का हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। ये शॉर्ट सा टॉपिक अभी है, वैसे इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी हैं, आ, ठीक है, जो अभी हमने Combustion Analysis किया उससे रिलेटेड एक एग्जांपल नंबर 4 है, और molecular formula को लेके हमारे पास एग्जांपल नंबर 5 है, एंड then हमारे पास एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 17 भी है। लेकिन ये सारा कुछ मैं अभी आपको नहीं करवाऊंगा, ठीक है, इस लेक्चर में। आ, इस पे मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें हम न्यूमेरिकल्स जो एग्जाम्पल हमारी हैं, जो एक्सरसाइज में नहीं होती, वैसे चैप्टर के अंदर एग्जाम्पल्स होती हैं, उस पर अलग एक वीडियो बनाऊंगा, और जो न्यूमेरिकल्स होंगे जो एक्सरसाइज में मौजूद होते हैं उस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो डोंट बी वरीड अबाउट। इस लेक्चर में सिर्फ हम molecular formula को सीखेंगे कि ये क्या होता है, ठीक है जी। तो आइए, molecular formula हमारे पास बेसिकली एग्जैक्ट फार्मूला होता है किसी भी मॉलिक्यूल का जो किसी कंपाउंड के अंदर होगा।
जो Empirical Formula है वो तो सिंपलेस्ट फार्मूला था ना, यस, तो ये एग्जैक्ट फार्मूला होता है जो हमें टोटल नंबर ऑफ एटम्स बताता है, किसके, एलिमेंट के, जो किसमें होगा वो मॉलिक्यूल का हिस्सा होंगे, और मॉलिक्यूल किसका हिस्सा होता है, कंपाउंड का, ठीक है। अब सारे मॉलिक्यूल भी कंपाउंड खैर नहीं होते, बहरहाल हम कंपाउंड वाले मॉलिक्यूल्स की बात करें, ये अलग एक बहस है। बहरहाल molecular formula, the formula which gives, which gives exact, exact या टोटल, दोनों तरह ठीक है, टोटल या exact number of, number of atoms of an element, atoms किसके होते हैं, yes, of an element in a molecule, in a molecule, जाहिर बात है molecular formula है तो मॉलिक्यूल का ही होगा, और मॉलिक्यूल कंपाउंड के अंदर, तो of, of an element in a molecule present in a compound, present in a compound. अब सर आप मॉलिक्यूल भी कह रहे हैं, कंपाउंड भी कह रहे हैं, is called, ये मैं आपको बताता हूँ। देखो बच्चों, जो हमारे पास कुछ चीज़ें ना वो सिर्फ मॉलिक्यूल होती हैं, वो कंपाउंड नहीं होती। मसलन मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, अगर आप हाइड्रोजन को देखो एच टू, ये मॉलिक्यूल है, but this is not a compound because this is compose with similar type of yes atoms. तो इसको हम क्या बोलेंगे, yes this is molecule but not a compound. अब मैं एक और वाटर, अब ये मॉलिक्यूल भी है, यस ये कंपाउंड भी है। कंपाउंड इसलिए है क्योंकि ये दो डिफरेंट एलिमेंट से मिलकर बना है, अंडरस्टैंड। अच्छा NaCl, बच्चों ये जो NaCl है ना ये सिर्फ कंपाउंड है, this is not a molecule, not a molecule, ये मॉलिक्यूल नहीं है। और ये जो आपके पास था ये मॉलिक्यूल भी है और ये कंपाउंड भी है, ठीक है। जबकि ये जो आपके पास ऊपर लिखा ये सिर्फ क्या है, molecule, this is not a compound. तो सर ये क्या, मैं बताता हूं कैसे। देखो ऊपर वाली बात तो आपको क्लियर होगी, ये सेम तरह के एटम से मिलकर बना है, आजादाना एग्जिस्ट भी करता है, इसलिए ये मॉलिक्यूल है, लेकिन ये कंपाउंड नहीं है। अब ये डिफरेंट तरह के आपको एटम्स इसमें नजर आ रहे हैं, तो डिफरेंट तरह के एलिमेंट से मिलकर बना है, और ये मॉलिक्यूल आजादाना एग्जिस्टेंस रखता है तो मॉलिक्यूल भी है। और मॉलिक्यूल जो होते हैं इस तरह के जो आपके डिफरेंट एलिमेंट से मिलकर बने होते हैं, इनको कंपाउंड कहा जा सकता है, क्लियर। और ये जो आपके पास कंपाउंड है ये आयोनिक कंपाउंड है NaCl, और ये मॉलिक्यूल नहीं होता। तो ऐसे कंपाउंड के सिर्फ एम्पिरिकल, क्योंकि ये आजाद एग्जिस्ट नहीं करते, इनके सिर्फ क्या होते हैं, Empirical फार्मूले होते हैं, इनके मॉलिक्यूलर फार्मूले नहीं होते और इनके, इनके यूनिट्स होते हैं, ठीक है। बहरहाल ये एक अलग टॉपिक है पूरा। तो Empirical Formula जो हमारे पास होंगे आयोनिक कंपाउंड, सिर्फ उनके Empirical फार्मूले होते हैं। जो हमारे पास दूसरे कंपाउंड हैं आयोनिक कंपाउंड से हटके, उनके हमारे पास क्या भी होते हैं, मॉलिक्यूलर फार्मूले होते हैं। तो यहाँ पे आपको ये समझाने की जो मैंने कोशिश की है वो बेसिकली ये था कि यहाँ पे जो हमने एक वर्ड लिखा ना, of an element फिर हमने लिखा इन अ मॉलिक्यूल, है ना, और मॉलिक्यूल किसके अंदर हो, यस कंपाउंड। इस तरह के मॉलिक्यूल्स की बात हम नहीं कर रहे यहाँ पे, क्लियर। इस तरह के मॉलिक्यूल्स की हम यहाँ पे बात नहीं कर रहे, हम इस तरह के मॉलिक्यूल्स की बात कर रहे हैं जो क्या भी हो, कंपाउंड हो। तो उनके अगर हमने क्या निकालने हैं, यस उनके मॉलिक्यूलर फार्मूलाज निकालें, तो ये उनकी बात हो रही है। अच्छा, अब हम वापस आते हैं। देखें आ, हमारा जो टॉपिक है बेसिकली वो यही है molecular formula. इसकी एग्जांपल्स हमने देनी है, तो एग्जांपल हम दे देते हैं। देखो अगर हम वाटर की बात करें तो वाटर का जो हमारे पास molecular formula है वो एच टू ओ ही होता है। अगर हम बात करें बेंजीन की तो बेंजीन का हमारे पास molecular formula होता है सी सिक्स एच सिक्स। ग्लूकोज का हमारे पास molecular formula होता है C six H twelve O six, यानी इसमें छः कार्बन है, बारह हाइड्रोजन है सॉरी, और छः ऑक्सीजन है। सो ये एग्जैक्ट या टोटल नंबर ऑफ एटम्स बता रहे हैं हम इस कंपाउंड के अंदर, ठीक है। और इनके अगर हमने एम्पिरिकल फॉर्मूले लिखने हैं, ये मैं इधर आपको एम्पिरिकल फॉर्मूले इनके भी बता देता हूँ। पानी का एच टू ओ ही होता है Empirical formula, ये याद रखिएगा। बेंजीन का सी एच होता है और इसका होता है सी एच टू ओ। तो इसके अलावा बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। तो यहाँ ना मैं एक और चलो अमोनिया वाली एग्जाम्पल दे देता हूँ ताकि फिर आपको चीज़ें समझाने में आसानी हो जाए। अमोनिया का एन एच थ्री होता है, इसका Empirical formula भी एन एच थ्री होता है, ठीक है। और आयनिक कंपाउंड को मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि उनके मॉलिक्यूलर फार्मूलाज नहीं होते, उनके सिर्फ क्या होते हैं, Empirical formula. तो ये हमने यहाँ पे लिखा है molecular formula, इधर मैंने इनके लिखे हैं क्या, एम्पिरिकल फॉर्मूले। अब हम ना कुछ यहाँ से ये क्वेश्चन बनता है कि ज़्यादातर कंपाउंड का मॉलिक्यूलर और Empirical formula सेम होता है। मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, mostly compounds have same molecular and and empirical formulas. अब इसकी वजह क्या होती है, reason, what is the reason behind this? तो ये रीजन हमने जानी। देखो जो हम molecular formula निकालते हैं ना बेसिकली, ये हम निकालते हैं N multiplies by empirical formula करके। ये हमारे पास होता है फॉर्मूला जिससे हम किसी भी कंपाउंड का क्या निकालते हैं, molecular formula. इसका मतलब अगर हमें molecular formula निकालना है, पहले हमें क्या पता होना चाहिए, यस Empirical formula, और उसके साथ हमें एन पता होना चाहिए। तो सर ये एन क्या होता है बच्चों, N one two three and so on हो सकता है। ये नॉन जीरो होगा, यानी इसकी वैल्यू कभी भी जीरो नहीं होगी एन की। इसकी वैल्यू वन हो सकती है, पॉजिटिव इंटीजर होगी, और वो one two three four complete digit होगा, फ्रैक्शन में कभी नहीं होगा, क्योंकि ना Empirical formula फ्रैक्शनल होता है ना molecular formula फ्रैक्शनल होता है। तो ये इंटीजर्स में होगा, ये नेगेटिव नहीं होगा, ये नंबर, ये नंबर फ्रैक्शन में नहीं होगा, ये जीरो नहीं होगा, यानी जो हमारे पास नेचुरल नंबर्स है ना, ये वो होगा। क्लियर? अच्छा, जो ज्यादातर हमारे पास कंपाउंड है ना, उनका एम्पिरिकल और molecular formula सेम क्यों आता है? उसकी वजह होती है because उनकी एन की वैल्यू वन होती है। Those compound, मैं ये क्लियर करके लिख देता हूं, ठीक है, those compound, those compounds having n is equal to 1 have या contain same molecular and empirical formulas, empirical formulas। तो ऐसे कंपाउंड के एम्पिरिकल और मॉलिक्यूलर फॉर्मूलाज क्या होते हैं, सेम होते हैं। अब इसकी क्या वजह है, क्योंकि जाहिर बात है अगर हमने किसी कंपाउंड का, मैं आपको करें, आपने किसी कंपाउंड का Empirical Formula निकाला है, let's suppose, uh, C two H four O, let's suppose किसी कंपाउंड का ये क्या आ गया Empirical Formula, आप उसकी एन की वैल्यू 1 लिखोगे तो वही उसका क्या आ जाएगा, ये फिर यस उसका molecular formula भी यही आ जाएगा। मैंने जैसे एक एग्जांपल दी है, तो it clearly means कि जो वाटर है और अमोनिया, इनके आपको एम्पिरिकल और molecular formula सेम नजर आ रहे हैं, तो इनका मतलब इनकी एन वैल्यू 1 है, यहाँ पे एन वैल्यू 1 है और यहाँ पे भी एन की वैल्यू 1 है, लेकिन यहाँ नहीं है, यहाँ आपको एन की वैल्यू 6 नजर आ रही है, यहाँ पे भी एन की वैल्यू 6 नजर आ रही है। अच्छा सर ये एन की वैल्यू हमें कैसे पता चलती है? यस <laughs> हाँ, ये अब इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आ गया इसमें, ठीक है, कहानी में ट्विस्ट आ गया। तो एन की वैल्यू बच्चों पता चलाने के लिए आप खुद सोचो, ये मेरे पास है यहाँ पे, अ, ज़्यादातर मैं स्टूडेंट से ये क्वेश्चन भी करता हूँ तो इसका आंसर वो गलत कर देते हैं कि सर एन निकालने के लिए हम Empirical Formula को इधर भेजेंगे तो ये यूं हो जाएगा molecular formula divided by Empirical Formula और बराबर हमारे पास एन आ जाएगा। तो do you agree with me कि ऐसे आ जाएगा? नहीं आएगा सर, इसलिए नहीं आएगा <laughs> क्योंकि हम molecular formula तो निकाल रहे हैं, वो तो हमारे पास है ही नहीं, उसी के लिए तो हम एन निकाल रहे थे। बात समझ आई? हम ये एन क्यों निकाल रहे हैं? Because we are going to find molecular formula. तो molecular formula निकालने के लिए हमने एन निकालना था और एन निकालने के लिए हमें फिर molecular formula चाहिए, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं होगा। तो फिर हम क्या करते हैं, यहां ना हम मॉलिक्यूलर मैस लेते हैं। अब molecular formula में और मॉलिक्यूलर मैस में फर्क होता है, मैं आपको अभी समझा देता हूं। और नीचे भी आप लेते हो एम्पिरिकल, Empirical Formula mass. अब ये क्या चीज़ होती है मैं अभी आपको थोड़ा सा ये गाइड कर देता हूँ, इज इक्वल टू एन। तो बच्चों जो मॉलिक्यूलर मैस है ना और molecular formula दोनों में फ़र्क है। मसलन मैं आपसे कहूँ एच टू ओ, तो ये है molecular formula, लेकिन इसका 18 ग्राम पर मोल, ये जो मैस है ना इसको मॉलिक्यूलर मैस कहते हैं। तो हमें मॉलिक्यूलर मैस चाहिए, ठीक है, क्योंकि अभी तो हमारे पास क्या नहीं है molecular formula. तो सर हमारे पास molecular formula नहीं है तो हम मॉलिक्यूलर मैस कहां से निकालेंगे? यस, तो उसके लिए हमारे पास मुख्तलिफ टेक्निक्स हैं, जैसे डेंसिटी, हमारे पास डेंसिटी अगर फाइंड कर ली जाए, उसके अलावा हमारे पास वो डेंसिटी फाइंड करने के मुख्तलिफ तरीके हैं, और हमारे पास इस तरह के तरीके होते हैं जिनसे हम क्या फाइंड कर लेते हैं, molecular mass. So don't be worried कि हमने मॉलिक्यूलर मैस कैसे फाइंड करना है, there are different analytical techniques. तो आपने ये मॉलिक्यूलर मैस फाइंड कर लिया, Empirical Formula mass sir हम कैसे फाइंड करेंगे? और याद रहे ये मैं सारा कुछ जो करवा रहा हूं, this is the, uh, identification of N, कि एन का नंबर क्या होगा। तो मॉलिक्यूलर मैस हमने निकाल लिया प्रैक्टिकली, अभी हमारे पास molecular formula नहीं था, लेकिन मॉलिक्यूलर मैस निकाला जा सकता है विदाउट molecular formula. अच्छा, Empirical Formula हमें पहले से पता होगा, वो हमने परसेंटेज कंपोजिशन से फाइंड किया होगा। लाइक ये आपके पास Empirical Formula है, ठीक है। तो इसमें आपके कार्बन का नंबर एटॉमिक मास 12 है, हाइड्रोजन का 1 है, तो टोटल इसका 13 बन जाएगा, वो यहां पुट कर दोगे आप, क्योंकि Empirical Formula आपने निकाला होगा before you are going to find molecular formula. So you have Empirical Formula mass as well from your Empirical Formula and you have molecular mass, and ultimately you will got the value of n. After, uh, finding the value of n, we will put the value of n here, and ultimately our desired molecular formula will be calculated from this formula. So this is about your lecture. इस लेक्चर में हमने molecular formula को सीखा और इससे पहले हमने combustion Analysis को सीखा। आई रियली होप कि लेक्चर आपको क्लियरली समझ आ गया होगा। अगर आपको समझ आए तो उसको लाइक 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 जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।